दोस्तो बाबा अपनी कुटिया के बाहर बैट कर तपस्या कर रहे होते हैं लगता है बाबा कोई नई सक्तिया लेने की तैयारी में है बाबा मन में सोचते हैं अब बहु ट्राई हो गया है अब सूपर डूपर रिंग बना कर देखता हूँ तभी बाबा सूपर डूपर रिंग बनाते हैं और बाबा तो रिंग बनाने में काम्याब हो चुके हैं तभी बाबा सोचते हैं मेरी तपस्चा तो रंग लाई अब मैं भी सूपर डूपर रिंग बना सकता हूं पर मैं ये रिंग बार बार नहीं बना सकता हूं चलो बहुत दिन हो चुके हैं अब मैं अपने बच्चों गुली-बुली और पॉटी बोई सोन से मिलते हैं आओ मेरे प्यारे भायर मॉंस्टर वाली बेटे लगता है अब हम नहीं हारेंगे जो तुम्हारे पस अल्टरा रिंग है उसको चला कर दिखाओ लेकिन इविलन अगर रिंग ज्यादा चलेगी तो उसकी सक्तिया कम हो जाएगी मैंने जो कहा उसको करो और कुछ नहीं तभी अपना पॉटी बोई सोन अपने प्लेन से जंगल पार कर रहा होता है अच्छा किया तुम्हागे यह तो अपने पॉटी बोई सोन है अच्छा किया तुम्हागे नहीं तो मैं तुम्हारे बाबा के पास यहने वाली थी इविलन इस सौन के बच्छे का क्या करना है यह बेटे अपने अल्टरनिक से इसे उल्टरनेट का दो देंगे कौन आता है बचाने इदर बाबा गुली बुली के घर पहुच जाते हैं अरे गुली बुली तुम्हें तिर रात को खड़े कड़े यहां क्या कर रहे हो बताओ मुझे अरे बाबा हम सौन का काफी दिर से इंतिजार कर रहे हैं वो जंगल की तरफ प्लेन से गया था और वो अभी तक नहीं होगा अरे क्या कह रहे हो जंगल तुम्हें को वहाँ जाने कैसे दिया तुम्हें पता नहीं है कि जंगल किना खंडरनाक है बाबा मुझे लगता है मैं तो तुझी खोज रही थी, लेकिन तुमने अपने बच्चे सौन को भेज दिया, मैं सौन का मार मार कर ये हाल कर दूँगी, कि वो कभी प्लेन में नहीं बैठ पाएगा, और जब भी वो प्लेन में बठेगा, तो मेरे बारे में तीन बात तो जरू सोचेगा, याद रखन तो दोस्तों क्या होगा आगी की स्टूरी में, बाबा इवीलन के चंगूल से सौन को छुड़ा पाएंगे की नहीं, अब तो बाबा के पास भी सूपर डूपर रिंग है, इसका अगला पाट हम देखेंगे अगली वीडियो में, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें इसका अगला पाट देखने के लिए और वीडियो को लाइक करें और खुब सेर करें